हिंदी की कालजयी कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। Aaj Suniye आशापूर्णा देवी जी की लिखी हुई कहानी पद्मलता का स्वप्न। मुझे आशा है कि कहानी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं कहानी पद्मलता का स्वप्न। पति के घर से अपने पिता के घर, दूसरे शब्दों में ससुराल से मैके आने की इच्छा अस्वाभाविक नहीं है। और फिर एक ही जगह रहते रहते पैदा हुई ऊब को दूर करने के लिए भी लड़कियां अपने पिता के घर आना चाहती हैं, नए ढंग से कुछ जी लेने और मुक्ति की सांस लेने के लिए। बाप के जिंदा न रहने पर वे भाई के घर भी आ जाती हैं, लेकिन जिसके ना तो बाप जीवित हो और ना कोई भाई ही हो, ऐसी पद्मलता क्या दोबारा अपने गांव सोना पलाशी की धरती पर पांव नहीं रख पाएगी? सोना पलाशी, जहां उसका बचपन और जवानी के दिन बीते थे। भले ही सुख और शांति या कि बड़े सम्मान के साथ ये दिन बीते हों, लेकिन दुख और अपमान भरे दिनों की स्मृतियों का भी आकर्षण कम नहीं होता। ये भी हो सकता है कि अपनी पहचान को एक बार फिर से पा लेने की या लोगों के बीच स्वयं को प्रतिष्ठित करने की प्रबल लेकिन दबी इच्छा पिछले सात वर्षों से पद्मलता के मन में रही हो। सोना पलाशी के लोग जदू लाहिड़ी के घर की गरीब ब्राह्मणी महाराजन की बेटी पदी को अचानक पद्मलता देवी के रूप में देखकर हैरान रह जाएंगे और यही देख पाने की इच्छा उसने अपने मन में संजो रखी है। पिछले सात सालों से दिन हो या रात, तिल तिल कर इस पौध को इतना भरा पूरा और हरा रखा है उसने। इसे अपने ख्यालों में बसा रखा है। कितने ही रंगों और उल्लास की छटाओं से इस चित्र को अंकित करती रही है। इस प्रसन्नता के अलावा पद्मलता के जीवन में और किसी चीज़ की साध या सार्थकता नहीं रह गई है। इसीलिए काफ़ी कोशिशों और चिरौरियों के बाद पति की अनुमति प्राप्त कर वो इतने सालों बाद सोना पलाशी घूमने आई है और उसका यहाँ आना अकारण नहीं गया है। उसे अपने बीच देखकर सभी सचमुच हैरान रह गए हैं। इतने दिनों बाद उसके यहाँ इस गांव में आने पर नहीं, बल्कि उसके बात व्यवहार पर गांव वाले हैरान हैं। हैरान ही नहीं, कहना चाहिए कि एकदम ठगे से रह गए हैं। गुदड़ी में लाल वाली कहावत तो आम है, जिसे पद्मावती पर पूरी तरह लागू कहा जा सकता है। इसमें संदेह की जरा भी गुंजाइश नहीं। लड़ाई का ज़माना है ये, युद्ध युग। इस युग के शब्दकोश में असंभव या नामुमकिन जैसा कोई शब्द नहीं। सब कुछ संभव है। मुमकिन है लड़ाई की इस हवाई आंधी में बहुतों के चेहरे पर चिपका मुखौटा उतर गया है। इस झंझा में उनके मंसूबी किले और हौसले पत्तों की तरह उड़ गए हैं।
किसी गोबर बीनने वाली को रातों रात राजरानी होता देखकर मैं एक बार गहरी सांस लेकर हैरान तो होऊँगी, लेकिन इस बात पर विश्वास न करने का कोई कारण नहीं है। इसीलिए जदू लाहिड़ी की गरीब ब्राह्मणी महाराजन की बिटिया पदी अचानक सोने की चिड़िया बनकर अगर सिर्फ लाल और मोती चुगने लगे तो इसमें भला हैरानी की क्या बात हो सकती है। ऐसी सुखद स्थिति में जो उससे स्नेह रखते हैं अभिभूत ही होंगे। पद्मलता का बिंदास स्कूल मास्टर पति अगर मिलिट्री ठेके की सुनहरी सीढ़ियाँ चढ़कर एक स्वर्ग जैसा पक्का दालान बना सकता है तो क्या वो उस गांव के दो चार अनाथ लड़कों के लिए नौकरी का जुगाड़ नहीं कर सकता? और क्या पद्मलता स्वयं दो एक असहाय विधवाओं की बेटी का उद्धार नहीं कर सकती, जो गांव के पास वाले स्टेशन पर उतरने के साथ ही दोनों हाथों से पैसे लुटाते लुटाते आ रही थी? उसे यहाँ आए अभी दो ही दिन तो हुए हैं, लेकिन इस बीच गाड़ीवान रतन से लेकर कालीबाड़ी के पुरोहित भट्टाचार्य तक उसके गुणों का बखान करते नहीं थकते। ऐसी उदार दृष्टि इस संसार में सचमुच बहुत दुर्लभ है। पद्मलता की हंसी कैसी अनुपम है, उसकी बातें कितनी मीठी हैं और उसके व्यवहार की तो जैसे कोई सानी ही नहीं। और आज की ही बात नहीं, बचपन से ही उसके बात बर्ताव की कोई तुलना नहीं, और इस बात को कौन नहीं जानता। आज उसी पद्मलता को लेकर छीना झपटी मच जाएगी, ये स्वाभाविक ही था। गिने हुए चार दिनों के पहरे पर आई पद्मलता के लिए ये बहुत ही कठिन हो गया है कि वो किसका निमंत्रण स्वीकार करे और किसके यहाँ न जाए। इतने दिनों के बाद लाहिड़ी परिवार में कैसी धूम मची है, आने वालों का तांता लगा हुआ है। अपनी सहज मुस्कान और साथ ही चुस्त और चौकस मेहमान नवाजी से पद्मलता उन्हें खिला पिला रही है। ऐसा जान पड़ता है कि वही इस घर की मालकिन है। जदू लाहिड़ी के गुजर जाने के बाद परिवार के लोगों के बीच बोलचाल तक बंद हो गई थी। पद्मलता के आने पर उनका मनमुटाव दूर हुआ और प्रेम के मीठे बोल फूटे। जब लोग उठने को हुए तो प्रणामी में मिले रुपयों को आंचल में बांधते हुए सत्यबाला ने अपने स्वर में शहद घोलकर और गदगद कंठ से पद्मलता से अनुरोध किया, कल मेरे यहाँ आकर भी बस कहने के लिए ही सही मछली भात खा जाना पद्मा रानी, मैं कोई बहाना नहीं सुनूंगी। हाँ, लेकिन रायबाड़ी की ताई तो मुझे पहले ही कह चुकी हैं बुआ। पद्मलता का उत्तर भी विनय की चाशनी में लिपटा हुआ था। अगर वहाँ नहीं जा पाई तो बुरा नहीं मान जाएंगी, तुम ही बताओ। लो, ये रायबाड़ी की ताई हमारे बीच कहाँ से आ टपकी भला? ओ, वही मुकुंद राय की भावज। अब समझी, दावत खिलाने के बहाने खुशामद करने पर उतर आई है वो। देखो बेटी, मैं तो खरी बात कहूँगी, हाँ, बुरा मानो या भला। नहीं बुआ जी, आप ये क्या कह रही हैं? पद्मा ने आगे कहा, मैं कहाँ की लाट हूँ कि कोई मेरी खुशामद करने लगा। नहीं बुआ, ताई बहुत जोर देकर कह गई हैं, इसलिए मैं कह रही हूँ।
हाँ बेटी, हम लोग तो बहुत जोर देकर तुम्हें कुछ कह नहीं सकते, लेकिन ये भी सुन लो बेटी कि हम बहुत बढ़ा चढ़ा कर तुम्हें कहें भी क्यों, क्या तुम पराई हो? लेकिन इस सबसे पहले तुम पर मेरा अधिकार है, ये बता देती हूँ। शायद तुम्हें याद हो ना हो, तेरी माँ मुझ पर कितनी श्रद्धा भक्ति रखती थी। सत्या दीदी, सत्या दीदी की रट लगाए रखती थी, बोलते बोलते बेहोश हो जाती थी। सारी आपसी बातों को अब खोल कर या खोद कर कहाँ तक बताया बुझाया जा सकता है? लेकिन ये सारा बुझौल बुझाने की ज़रूरत भी क्या है? पद्मलता सोलह साल की उम्र तक इस गांव का दाना पानी पाती रही है। न जाने कितने अपमान भरे घूंट और अवसाद के क्षण। वो भला कैसे भूल सकती है? उसकी माँ सत्यबाला बुआ की जबान से टपकता जहर कितनी खामोशी से पीती रही थी इस श्रद्धा भक्ति के नाम पर। पद्मा की याददाश्त क्या इतनी ही कमज़ोर है कि वो सब कुछ भूल जाएगी? अपनी माँ के लिए पद्मलता को बहुत दुख नहीं होता। उसकी याद आने पर उसकी स्मृतियों के समुद्र में जैसे ज्वार भाटा सा उठने लगता है। हाँ, इसे याद है, लाहिड़ी परिवार के इसी दालान में सर्दी की ठिठुरती रात में हड्डियों में सुइयां चुभोती बर्फीली हवा झेलती एक दुबली पतली और बीमार विधवा लगातार खांसती चली जा रही है। ये मुई खांसी बारह महीने जिसके पीछे लगी रहती है। लट्ठे की मोटी धोती का आंचल बार बार अपने सीने पर खींचकर ठंड से बचने की असफल सी कोशिश करती और फिर इसके साथ ही घर संसार के अगले दिन के तमाम कामों को सहजने समेटने लगती है। लेकिन इन ढेर सारे कामों के बीच एक चीज़ जो लगातार उसके साथ लगी रहती है वो है उसकी खांसी। उसकी खांसी की ठन ठन अब भी इस दालान के मेहराबों और छज्जों से चिपकी हुई है और अब भी जब रात गहरा जाती है तो ऐसा जान पड़ता है कि उसके खांसने की आवाज़ सुनाई पड़ने लगेगी। इसी औरत के पीछे पीछे एक छोटी सी लड़की चक्कर काटती रहती है। उसकी देह पर भी कोई गर्म कपड़ा नहीं है। वो जदू लाहिड़ी की नातिनों पोतिनों में से किसी की उतरन पहने हैं जिसमें ढेर सारे पैबंद लगे हैं। चीथड़ों और कतरनों से भरे मोटे कपड़ों का घाघरा पहनकर वो डोल रही है। अपनी माँ से अपने सीने को सटाकर थोड़ी बहुत गर्मी महसूस की जा सकती है, लेकिन गर्दन को रेतने वाली कटार की तेज़ धार को झेलते झेलते ऐसा भी होता है कि वो इस तरफ से उदासीन हो जाती है। तब शायद सर्दी का एहसास नहीं रहता, शरीर को सिर्फ दो एक जगह पर चिनचिनाती चिकोटी काटे जाते रहने के एहसास के अलावा। परेशानी होती है इन दोनों हाथों को लेकर। बर्फ़ के टुकड़ों की तरह छोटे छोटे हाथों से माँ के कामों में जहाँ तक संभव हो सकता है हाथ बटाती है। पानी में काम करते हुए जब उंगलियां अचानक अकड़ जाती हैं, ऐसे मौके पर उसकी माँ का काम दुगना हो जाता है।
तब लालटेन के माथे पर आंचल रखकर वो बिटिया के छोटे छोटे हाथ पांव सेक देती है। उसे अपनी गोदी में खींचकर उससे बकती झकती है, उसे मीठी झिड़की पिलाते हुए कहती है, तू इस काटती ठंड में क्यों दौड़ती भागती रहती है बिटिया? देख अभी कितना सारा काम बाकी रह गया है। मैं यहाँ खाना पकाने के लिए रखी गई हूँ रे। लेकिन खाना पकाने का काम ख़त्म हो जाने पर भी उसे छुट्टी नहीं मिलती है। उसे पता है कि किसी अबोध बालिका के लिए दो मुट्ठी भात जुटाना कितना मुश्किल है, भले ही वो छोटे मोटे कामों में उसकी सहायता कर दिया करे। तभी वो बार बार अपनी बिटिया को बिछौने पर सो जाने को कहती है, लेकिन अंधेरे और बुझे कमरे की खाली चारपाई पर बिछे बासी बिछौने की याद से ही बेचारी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उसके चीकट तकिए पर पता नहीं कौन पानी उड़िल जाता है। वो माँ के नरम नरम कलेजे में दुबक कर ना सोए तो फिर और कहाँ जाए। यही नहीं, दुनिया भर के तमाम भूत प्रेत दैत्य दानव क्या उसके इर्द गिर्द झुंड बांधे, अपने अंजर पंजर छितराए और मुंह बाए इस कमरे की पलस्तर उधड़ी दीवारों से सटे घुप अंधेरे कोने में नहीं खड़े। जदू लाहिड़ी की बीमार पत्नी अपने आप उठकर बैठ नहीं सकती, लेकिन दुनिया भर की खबरें उसके कानों तक कैसे पहुंच जाती हैं, ये सचमुच हैरानी की बात है। दिए का लोभ दिखाकर और आंचल की ओट में पद्मा को बिछावन तक ले जाने के बीच भी लाहिड़ी की पत्नी की उखड़ी उखड़ी लेकिन खींच भरी आवाज़ कानों में पड़ती ही रहती। अरे ओ नवाब की शहजादी, बेटी को लाड़ दुलार कर इतना सर पर मत चढ़ाओ, दिए का तेल कोई हराम का नहीं आता। दिमाग में कोई बात टिक पाती तो मेरी बकझक भी कम होती, और दो दो लोगों के खाने पीने कपड़े लत्ते का जुगाड़ कोई बच्चों का खेल नहीं। पता नहीं घर में ऐसा कितना काम है कि माँ बेटी दोनों की दोनों दिन दोपहर रात सांझ डोलती फिरती हैं, आखिर करती क्या रहती हो? अपने आराम के लिए दिन का काम रात में और रात का काम दिन में, है ना? बामन की बेटी हो, कभी फुर्सत मिले तो बैठकर हिसाब लगाना कि इन महीनों में कितना किरासन तेल फूका गया। हाँ, दूसरे का पैसा है तो कलेजे में पीर कैसी। वो कहावत है ना, मोल तोल किस बात की जब मिले मुफ्त में माल। तुम दोनों का बस यही हाल है, और मैं भी ऐसी दुर्गत में पड़ी हूँ कि तुम जैसे बेईमान को पालना पड़ रहा है। जदू लाहिड़ी की पत्नी बोलना शुरू करती है तो थमती नहीं। दिए की लौ तब तक दम तोड़ चुकी है। भूत और प्रेत का भय और चाहे किसी को जितना भी सताए, लाहिड़ी की घरवाली का इससे कुछ आता जाता नहीं। बारिश के दिनों में भी पानी में छप छप करते और घुटने तक कीचड़ में लिथड़े माँ के साथ साथ पोखर के घाट तक जाने और फिर वापस लौटने की यादें सुख और दुख दोनों से भरी हैं। कभी कभी तो इसमें बड़ा मज़ा आता, लेकिन जब माँ की खांसी बढ़ जाती तो फिर परेशानी होती। उस दिन जी में यही आता कि माँ और बेटी रात और दिन चीथड़े पर लेट कर ही बिता देंगी। भात खाने की भी क्या ज़रूरत है, दो चार दिन नहीं खाएंगे तो क्या हो जाएगा, लेकिन ज़रूरत नहीं है, ऐसा कह देने से ही तो ज़रूरत नहीं मिट जाती। तो भी एक नन्ही सी जान को उसने ये जता दिया था।
ऐसी ही परिस्थितियों के बीच एक और दृश्य उसे याद आता है। यही तो वो घर और दालान था, लेकिन वो दोनों जैसे कोई और थीं। तांबाई रंग, दुबले पतले हाथ पांव, फटी चिटी फ्रॉक वाली वो लड़की अब नए यौवनागम के साथ सुडौल और स्वस्थ युवती में परिवर्तित हो गई थी। एक अदद साड़ी में अब उसकी लाज नहीं ढक पाती। काटती ठंड से बच पाने की अपेक्षा कहीं अधिक कष्टकर है छोटी बहर और अरज की साड़ी से अपनी लाज ढक पाने की चेष्टा। लेकिन तो भी सिमटते सकुचाते वो घर संसार का सारा काम करती है। अपनी बीमार विधवा माँ पर उसकी प्यार भरी देखभाल का कोई अंत नहीं है। लेकिन माँ है कि उसे भोर हो जाने के बावजूद लोरी सुनाती रहती है। बिटिया माँ की ओर देखकर हंसती है और झिड़कती है, क्यों तुम अकेली क्यों नहीं जा सकती? मैं भी तो सुनूं, डर लगता है क्या तुम्हें कोई भूत भकोस लेगा? माँ उसे किस तरह समझाए कि भूत प्रेत से नहीं, उसे अपनी नवयौवना बेटी से डर लगने लगा है। एक असहाय विधवा की बेटी की उम्र का तेजी से बढ़ना ही अपने आप में एक अपराध है, और ऊपर से ये रूप। बेटी अनमने ढंग से चलती फिरती डोलती है और माँ मुग्ध मन से उसे हेरा करती है। हाँ, उसका पद्मा नाम रखा जाना एकदम सार्थक हुआ है। दोनों पांव कमल के जुड़वा फूल की तरह खिले हैं, लेकिन उसके शरीर की बाढ़ इतनी क्यों है भला? अपमान और दुत्कार से मिले अन्न का ऐसा जोर और ज्वार। जदू लाहिड़ी की पत्नी अब चाहे गुस्सा करे या ना करे, उसकी दोनों नातनें मलेरिया की चपेट में फंसकर अस्थि पंजर जैसी दीख पड़ती हैं, काली चमगादड़ जैसी, चमड़े से मढ़ी। और इधर ये लड़की पद्मा चौदह साल की उम्र में ही ऐसी निखर गई है कि उस पर आंख नहीं ठहरती। सुनने में भले ही उसे बुरा लगे तो लगे, लेकिन बुढ़िया उसे उलाहना देती हुई कहती, अरे ओ पद्मा, सुन रही है ना, भात थोड़ा कमी भकोसा कर, पराया माल समझकर सब कुछ डकार मत जाया कर। दिनों दिन हाथिन की तरह फैलती डोलती जा रही है और ये सब देख देख कर ही तेरी माँ की देह का सारा खून पानी होता जा रहा है। तब अपमान का इतना सारा जहर पीकर भी पद्मा ने हंसते हुए कहा था, माँ की देह में अब खून है ही कहाँ नानी, सब पानी हो गया है। लेकिन इतना सुनना था कि बुढ़िया नानी ने पद्मा के बड़बोलेपन और शेखी की दुहाई देते हुए सारा आसमान ही सर पर उठा लिया था। अगर वो ऐसा ना करती तो लोग सारा दोष लाहिड़ी की घरवाली के सिर पर ही मढ़ देते। लेकिन बात लाहिड़ी की घरवाली की ही नहीं थी, पास पड़ोस के सभी लोगों को पद्मा के बारे में अपनी राय दिए बिना चैन न था, जैसे यही उनका मुख्य रोचक था। पद्मा का रूप आंखों को सालता रहता है, उसकी चाल ढाल से चिढ़ होती है, उसके उभारों को देखकर देह में आग सी लग जाती है।
पद्मा का चाल चलन ठीक नहीं है और उसका बात व्यवहार, खैर जाने भी दो, ये वो पद्मा नहीं है जो वो तो कब की मर चुकी। जितने मुंह उतनी बातें। लेकिन पद्मलता को पा लेने में किसी को आपत्ति नहीं है। जदू लाहिड़ी की घरवाली मोतियाबिंद वाली आंखों के सामने से धुंधला सा पर्दा हटाती और जैसे चीख पड़ती, अरे ये कोई छोरी वोरी नहीं है, साक्षात लक्ष्मी की छाया है। बचपन से ही देख रही हूँ इसके रूप को, कोई और छोड़ नहीं। नसीब का कैसा खेल है कि इसकी माँ ने पहले ही आंखें मूंद ली। अरे तेरी माँ नहीं रही, लेकिन हम लोग तो नहीं मर गए। अरे साल छः महीने में आती रहना, एकदम बिसराही मत देना। आखिर मरी कमली और विमली से तू कोई अलग थोड़ी ही है। उसे पता था कि वो इन दोनों से बहुत अलग है। कमला और विमला की तरह पद्मा नानी को कलमुही नहीं कहती। और उसी पद्मलता ने बिस्तर पर पड़ी बुढ़िया नानी को तीर्थ पर जाने के लिए अभी अभी तीन सौ रुपये दिए हैं नकद। राय परिवार के यहाँ निमंत्रण पर जाना एक और यादगार घटना है। ये कोई आज की बात नहीं, अतीत का इतिहास है। मुकुंद राय की माँ के व्रत उद्यापन से जुड़ी घटना। लाहिड़ी घराने के भी सारे लोग वहाँ मौजूद थे, इसीलिए पद्मा की माँ भी वहाँ कामकाज करने के लिए बुलाई गई थी। और तभी इन सब के बीच भोजन परोसने वाले एक लड़के ने पद्मा को भी ब्राह्मण कन्याओं की पात में बिठा दिया था। ये लड़का दूसरा कोई नहीं, सान्याल परिवार का मुरारी था। इस बात को लेकर पास पड़ोस के लोग आपस में गाहे बगाहे चुगली तो खाते ही थे, दोनों को खासा बदनाम करते रहते थे। सदा सच बोलने वाली सत्यबाला पद्मा की माँ को ऐसा पाठ पढ़ाती रही कि बेचारी के पाँव के नीचे से धरती खिसकती जान पड़ी। रास्ते या घाट पर अगर कच्ची उम्र की लड़की और लड़के में बातचीत हो गई या हंसी ठट्टा हो गया तो फिर बाकी क्या बचा। गनीमत है कि ये सब कुछ सिर्फ सत्यबाला ने ही देखा है। अगर किसी और ने देखा होता तो बेटी के हाथ पीले कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि नहीं? लोगों से पूछ लो। लेकिन ऐसी कोई परेशानी सामने नहीं आई। उसी महीने कुछ एक शुभचिंतकों की सहायता से पद्मा का विवाह संपन्न हो गया। लड़का मैट्रिक पास था, एक नामालूम से गांव में स्कूल मास्टर था। तीस रुपये माहवार पर तरक्की मिलती गई तो सत्तर रुपये मिलेंगे। लेकिन अभी उस बात को जाने दें, पद्मा के विवाह से इस घटना का कुछ लेना देना नहीं है। अभी तो रायबाड़ी दावत की यादें ही मुखर हो चली हैं। कतार में उसे बैठने नहीं दिया, हाथ पकड़ कर उसे उठा दिया गया। इशारों, संकेतों और फब्तियों की आंधी सी उठी थी। और इसी हंगामे के दौरान मुकुंद राय की बड़ी बेटी निभाननी अचानक उठ खड़ी हुई थी और उसने तब जो कुछ कहा था वो गलत नहीं था। सच ही तो है, दूसरे के घर की रसोई तैयार करने वाली की बेटी को ब्राह्मण कन्याओं के बीच बिठाकर ऐसा आदर दिया जाने लगा तो बेचारे तिलचट्टे का क्या कसूर है, उसे भी पंछी का दर्जा दे दिया जाना चाहिए।
सीढ़ियों से ऊपर दो तल्ले के दालान पर पांव रखते हुए सात आठ साल पहले वाली घटना उसके मानस में गूंज पैदा कर रही थी, लेकिन तभी उसका ध्यान मुकुंद राय की पतोहू ने अपनी ओर खींचा और मुस्कुराती हुई बोली, आओ ननद, चलो। तुम्हें इस बात की सुध तो आई कि तुम्हारी कोई भावज भी है? यहाँ आकर भी एक बार हमारी तरफ रुख तक नहीं किया तुमने। क्या बताऊं भौजी, यहाँ पिछले तीन दिनों से घूमती ही तो रही हूँ, बस ले देकर चार दिनों के लिए आना हो पाया है। किसी से अच्छी तरह भेंट तक नहीं कर पाई। बहाने मत बनाओ बहना, इतने दिनों के बाद आई हो, वो भी चार दिनों के लिए। अपने पति को चिट्ठी लिख भेजो कि इतने दिनों तक खूब मज़े उड़ा लिए, अब कुछ दिन हमारे लिए भी रख छोड़ें। और फिर वे तो दुनिया भर के कामों में फंसे रहते हैं, अपने कारोबार में मस्त, फिर ये बीबी बीबी की रट कैसी। अरे इसी परेशानी के चलते तो आ नहीं पाती कभी, उनकी सारी देखभाल करनी पड़ती है, अकेले आदमी हैं। ऐसा कहते हुए पद्मा के होंठों पर खिंच जाती उसके ऐश्वर्य और समृद्धि की रेखा, एक चमकीली मुस्कान बनकर। थोड़ी देर इधर उधर की बातें करने के बाद असली बात बहू की जुबान पर आ ही गई। ननद जी, लगता है तुम देह पर कोई ज़्यादा जेवर जेवरात डालना पसंद नहीं करती हो, है ना? सवाल सचमुच बहुत टेढ़ा था और पद्मलता ने थोड़े बहुत जो आभूषण पहन रखे थे वे उसकी पद मर्यादा के मुकाबले कुछ कम थे। ये आपत्ति पिछले तीन दिनों में अब तक क्यों नहीं उठाई गई थी? सचमुच आश्चर्य की बात थी। चांदी की उजली आभा में सोने का अभाव अब तक लोगों की आंखों में नहीं पड़ा था। चांदी की औकात को नीची निगाह से देखने पर वो सोने के मुकाबले अवश्य ही अपराधन बन जाती है, इस बात को सभी जानते हैं। पद्मलता के चेहरे पर संतोष की आभा चमक उठी। वो मधुर मुस्कान के साथ बोली, अरे क्या बताऊं, तुम्हारे नंदोई साहब ने सारे गहने अलग उठाकर रखे हैं। ये भी कोई बात हुई? दुर्गा दुर्गा, क्या कह रही हो तुम? अब और क्या बताऊं बहना, मेरे पति का मानना है कि गांव और कस्बों में चोर उचक्कों और डाकुओं का बहुत जोर होता है। देह पर बाहरी गहना देखकर वे इसे पहनने वाली को ही उठाकर चंपत ना हो जाएं। तभी उन्होंने कहा, रुपए पैसे चाहे जितने ले जाओ, लेकिन जेवरात एकदम नहीं। इसी डर से और एक सुहागिन के लिए जितना ज़रूरी है, हाथ पांव नाक कान में थोड़ा बहुत डाल रखा है, और क्या। हाँ तो मैं क्या कह रही थी भाभी, वो गिरी वाला तांतन अब है कि नहीं? हाँ जिंदा है, लेकिन साड़ियों का दाम इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि कुछ ना पूछो। दाम चाहे जो भी हो, अच्छी किनारी वाली पंद्रह बीस साड़ियाँ मिल जाएंगी ना? पंद्रह बीस साड़ियाँ? इन्हें एक साथ ही डालना है क्या? बहू की आंखें फटी रह गईं। नहीं, सब अपने लिए नहीं, दरअसल इतने दिनों के बाद यहाँ आई हूँ, तुम लोगों को प्रणामी भी ना दूँ तो मुझे अच्छा लगेगा?
इन सबको, अड़ोस पड़ोस में सबको? ये सब तुम्हारा आशीर्वाद है भाभी। इसके बाद जेवरों की कमी के बारे में अब किसी तरह का संदेह करने की गुंजाइश कैसे रह सकती थी भला? मुकुंद राय की बड़ी भावज के पास उसे बिठाकर और उसे बड़े प्यार से खिलाने पिलाने के बाद इतने कम समय के लिए मैके आने की बात पर उसने जी भर उसे कोसा। लेकिन पद्मलता को इस बात का कोई पछतावा न था। जदू लाहिड़ी के यहाँ खाना पकाने वाली की बेटी पदमिया को फूंक ताप कर सोना पलाशी ग्राम में एक नई पद्मलता को प्रतिष्ठित करने वाला कोई और नहीं था सिवा मुरारी के। अब इस बात का एहसास कैसे नहीं होता भला? मुरारी जिसने एक दिन उसका मजाक उड़ाया था और कहा था, तुझे क्या लगता है मैं तेरे से ब्याह कर लूँगा? किस खुशफहमी में है तू? मेरी माँ तुझे सूप में हल्दी, पान और घी का दिया जलाकर चुमौना करने के लिए नहीं आएगी। ऐसा ना हो कि मुझे भी सूप की हवा से दूर झटक दे। बात ही बात में उसने मुरारी के बारे में जान लेना चाहा, उसे कोई झिझक नहीं हुई। पास पड़ोस की खोज खबर लेने के बहाने उसने बड़े इत्मीनान से पूछा, हाँ तो बड़ी ताई, मुरारी भैया का क्या हाल चाल है? गांव में ही है ना? राय घराने की ताई ने शिकायत के स्वर में कहा, अरे रे रे, उस लड़के के बारे में कुछ ना पूछ बेटी, बेचारी बीमारी से जूझ रहा है, सूख कर कांटा हो गया है, एक पैसे का रोजगार नहीं, घर द्वार सब गिरवी पड़ा है। हाँ, बातें बड़ी लंबी लंबी बनाया करता है, बीबी बच्चे भी वैसे ही राम भरोसे हैं। अच्छा, तो बातें अभी बनाया करता है? उसकी कतरनी सी चलने वाली जुबान का इलाज पद्मलता जानती है, क्या वो इस पर अमल करके देखे? बारली का कटोरा अपने मुंह से अलग करते हुए मुरारी का चेहरा विकृत हो गया था। वो अपनी पत्नी को एक लौंग दे जाने को कहने वाला था कि ड्योढ़ी के सामने लगे किवाड़ को अंदर की तरफ ठेल कर पद्मलता भीतर दाखिल हुई। मुरारी अपने बिचके हुए चेहरे को समेट कर मुस्कुराने की कोशिश में लगा ही था कि पद्मलता ने हैरानी से पूछा, क्या बात है, क्या गटक रहे थे, साबूदाना? मुरारी ने अपनी दोनों हथेलियों को उल्टा छितरा दिया और फिर मजाक के स्वर में बोला, हरे कृष्ण, साबूदाना ये तो पिछले जन्म का सपना है। गले से बारली उतार रहा था, खांटी मंडल बारली। क्या हुआ है? बीमारी और क्या, कोई एक अदद बीमारी है? गरीबी, दुश्चिंता, साहूकार का डर, घरवाली, आए दिन झगड़ा, पीलिया, बुखार, डिस्पे, फिया। अच्छा अच्छा, बस भी करो, पद्मलता ने उसे झिड़कते हुए कहा। इस खुर्रे को ज़्यादा लंबा करने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी घरवाली कहाँ है? आसपास ही होगी कहीं। और बड़े भैया, बड़ी भाभी, वे लोग, वे सब तो बहुत पहले ही गांव छोड़कर चले गए, माँ बाप के गुजर जाने के बाद। तभी तुम्हारा ये हाल है। मुरारी ने अपनी कमज़ोर और बीमार देह पर नज़र दौड़ाई और फिर तीखे स्वर में बोला, इसमें बुराई क्या है? अब सबके नसीब में सोने का कदलीवन तो लिखा नहीं होता। कदलीवन ना हो, बेत का वन तो होता है, पद्मलता ने छूटते ही कहा। अरे रोना तो इसी बात का है कि बड़े लोगों की खाल पर इस बेत का कोई असर नहीं होता। कहते कहते मुरारी हंस पड़ा।
उसके इस मजाक पर कोई ध्यान न देते हुए पद्मलता पास रखे एक मोढ़े पर बैठ गई और बोली, अब तुम बैठने को तो कहोगे नहीं, बड़ी अकड़फू वाले हो। लो, मैं तो बिना कहे जम गई। अरे कहाँ चली गई ओ घर की मालकिन, कोई अता पता नहीं? घर की मालकिन तब अपनी रूखी सूखी धज को सहेजने में लगी थी। सब कुछ अस्त व्यस्त पड़ा था, यहाँ तक कि किसी के सामने निकल पाना भी मुश्किल हो जाता है। दोनों बच्चे भी बाबा आदम की औलाद बने फिर रहे हैं। कैसे संभाले ये सब? पद्मलता सारी बातें समझती है, इसलिए वो उसे पुकारना छोड़कर मुरारी के साथ ही बतियाने में लगी है। देख रही हूँ बातें तुम पहले की तरह ही बड़ी लंबी लंबी हाँक रहे हो, लेकिन घर गृहस्थी का हाल तो बड़ा खस्ता बना रखा है। घर का जो हुलिया देख रही हूँ। घर? मुरारी के मुंह का स्वाद जैसे बिगड़ गया। थू, दूसरे के घर पर अब कैसा मुंह? पद्मलता अबूझ बनी रही, फिर बोली, दूसरे का घर? मैं समझी नहीं। इसमें समझना समझाना क्या है? गले तक कर्जे में डूबा हूँ, घर द्वार खेत खलिहान सब बंधक है। क्यों, तुमने ये दिलचस्प खबर अब तक सुनी नहीं? ये तुमने क्या कहा? घर को भी रहन रख दिया? ये क्या कह रहे हो तुम? छी छी, अपने बाप दादा का नाम कैसा रोशन कर रहे हो तुम? पद्मलता ये कहते कहते सचमुच बहुत कातर हो उठी। मुरारी हौले से मुस्कुराया, फिर बोला, अरे अपना नसीब खोटा ना होता तो तुझे मुझ पर तरस खाने का मौका कहाँ से मिलता? लेकिन तेरा ये रौब दाब देखकर तो मुझे बड़ी हंसी आ रही है पदमिया। याद है मुकुंद राय की बेटी ने क्या कहा था? तिलचट्टा भी चिड़िया हो गया। कैसी जुगत भिड़ाई थी ना, है ना? पद्मलता को पता है कि उसे जानबूझकर अपमानित किया जा रहा है और ये उसी अपमान का बदला है। शायद ऐसा ही होता है जब कोई मधुर संबंध अचानक कड़वा हो उठता है, तब दोनों ही पक्ष एक दूसरे को नीचा दिखाने की मद में चूर रहते हैं। लेकिन अभी पद्मलता के नाराज होने से तो बात बिगड़ ही जाती। उसने हंसते हुए कहा, वैसे तुम्हारी याददाश्त तो बड़ी तेज है मुरारी भैया। चलो गांव जवार में कोई तो है जो उस पदमिया को याद रखे हुए है, वरना यहाँ तो अब सब वही पद्मा पद्मा की रट लगाए हुए हैं। और बताओ क्या हाल चाल है? मेरा अब क्या हाल चाल, बस सब डूबने ही वाला है। कहते हैं ना, भूत का भी कोई जन्मदिन होता है भला। मुरारी थोड़ी देर रुका और फिर उसने धीरे से पूछा, हाँ रे, मैंने सुना है कि तू बड़े पैसे वाली हो गई है, दोनों हाथों से रुपया उलीच रही है, क्या बात है? तुमने तो अब तक मेरा मुंह नहीं देखा, फिर तुम्हें ये सब कैसे मालूम? लो, पिछले तीन दिनों से तुम्हारे नाम का जो संकीर्तन चल रहा है उसे सुन सुन कर तो कान ही पक गए। पाठशाला के लिए चंदा, पंचायत घर के लिए चंदा, चापाकल के लिए दान, काली थान की मरम्मत के लिए चंदा, चंदा ना हुआ हरी लूट हो गया। तुम्हारी बेवकूफ़ी पर तो बस तरस ही खा सकता हूँ, लेकिन नाम का डंका भी तो पिटना चाहिए।
पद्मलता ने उसकी बातों पर ध्यान न देते हुए कहा, मेरा भाग्य ही ऐसा है, ऐसा क्या कुछ दे दिया कि बड़ा नाम हो गया। मेरे मन में जो कुछ था उसे मैं कहाँ पूरा कर पाई, वो सब तो जी में ही रह गया। जल्दबाजी में कुछ भी नहीं समेट सकी, थोड़ा बहुत जो कुछ था वही ले लेवा आई। मेरे पास हज़ार एक रुपये थे, वो लाई थी। पति ने हाथ खर्च के लिए आठ सौ एक रुपये दिए थे और दो एक सौ रुपये छुट्टे हों तो हों। इनमें किसका काम और कैसा नाम। पड़ोस वाली मानी बुआ की नतनी की शादी नहीं हो पा रही है, हाथ में पैसे हों तब ना। ये सब सुना तो जी महसूस कर रह गया। वापस जाते ही कुछ रुपए भिजवा दूंगी, और क्या। अरे बाप रे, अच्छा तो ये बता, अविनाश ने कितने लाख जोड़ लिए हैं? किन किन चीज़ों की सप्लाई का ठेका लिया था उसने? चावल का, गेहूं का, गाय बकरियों का या फिर छोकरियों का? ये कहते कहते मुरारी की नाक का अगला सिरा और भी टेढ़ा हो गया, घृणा और व्यंग से। होंठों के कोने पर धारदार मुस्कान खेलने लगी। लेकिन पद्मलता भी यहाँ कोई हारने के लिए नहीं आई थी, वो आई थी जीतने के लिए। इसलिए उसने बड़े सहज ढंग से कहा, किसे पता है कि किन किन चीज़ों का कारोबार करता है वो, और मुझे ये सब जानने की ज़रूरत भी क्या है। मुझे तो इतने से ही गरज है कि मैं जितना चाहूँ उतने रुपए मुझे मिल जाएं। लेकिन तुम्हारे लिए तो मुझे मरकर भी चैन नहीं मिलेगा। अपने घर तक को गिरवी रख दिया और पैसे खा गए, और अगर इसे छुड़ा ना पाए तो? आखिर कितने रुपए में गिरवी रखा है इसे? पाँच सौ में। क्यों, तू देगी मुझे रुपए? और नहीं तो क्या, थोड़े से रुपयों के लिए बाबा दादा की रही सही थाती बेच खाओगे? इतना कहकर पद्मलता अपनी साड़ी के आंचल में बंधी गांठ खोलने लगी। क्या बात है पदमिया, तू पाँच सात सौ रुपया हमेशा अपने पल्लू से बांध कर ही घर से बाहर निकलती है क्या? तो फिर और क्या करती मुरारी भैया? और वो बोली, लाड़ी नानी ने इन रुपयों को अपने पास रखने से मना कर दिया, जो कुछ लाई थी वो पल्लू में ही बंधा है। खैर, रुपए तो खर्च करने के लिए ही होते हैं, वापसी का किराया साथ रहे यही बहुत है। इसके बाद उसने बड़े आकार के पांच नोटों को एक एक कर गिना और उसे ज़मीन पर रखा। लेकिन इस बीच मुरारी यकायक गंभीर हो गया। उसने भरे गले से कहा, देख पद्मी, तिलचट्टे का पंछी हो जाना तो ठीक है, लेकिन वो एक बारगी गरुड़ हो जाए ऐसा दिखावा मत करना। लेकिन पद्मा कहती गई, भले ही तुम मुझे जी भर अपमानित कर लो, लेकिन ये रुपए तुम्हें लेने ही पड़ेंगे। इन थोड़े से रुपयों के लिए मैं तुम्हें अपनी ही मड़ैया में बेदखल नहीं होने दूंगी। लेकिन मैं तेरे पैसे क्यों लेने लगा? बड़ी पैसे वाली आई है, पैसे का रौब डालकर तू मानी बुआ जैसी औरतों का सिर अपनी झोली में डाल ले, तो मुझ पर अपना जाल मत फैला। इतना कहकर मुरारी ने रुपयों को आगे से खिसका दिया। लेकिन तभी उसकी नज़र अपनी पत्नी पर पड़ी, जो इतनी देर तक गायब रहने के बाद सामने आ खड़ी थी। उसने उससे चिढ़कर कहा, कब से एक लौंग मांग रहा हूँ, क्या हुआ, सबके सब कहाँ मर गए?
मुरारी की घरवाली इतनी देर तक शायद अपने को सहेज रही थी और अब सबके सामने थी, लेकिन जब उसने देखा कि बात रुपए पैसे की चल रही है तो वो फिर आड़ में चली गई थी। अचानक पति के बुलाने पर वो रंगमंच पर अवतरित हुई और झूंझल भरे स्वर में बोली, मर खप जाती तभी तो जी को चैन पड़ता, तुम्हारे हाथ से छुटकारा तो मिलता। मुआ मेरा नसीबी जला भुना है। अब आप ही देखिए दीदी, जब से आप आई हैं ये कैसी जली कटी सुना रहा है। देख रही हूँ, इस आदमी का दिमाग खराब हो गया है भाभी। ये थोड़े बहुत रुपए हैं, उठाकर रख लो, आखिर इस घर को छुड़ाना भी तो है, वरना रहोगी कहाँ। घरवाली ने हालांकि सब कुछ सुन रखा था और वो रुपयों की तरफ ललचाई नज़र से देख भी रही थी, तो भी उसने कहा, इस आदमी को तुम इतने सारे रुपए उधार दे रही हो दीदी, इस जन्म में वो इन्हें नहीं चुका पाएगा। अरे नहीं पगली, इन्हें चुकाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी शादी पर मैंने तुम्हें कुछ नहीं दिया था, वही समझ लेना। लो इन्हें रख लो। और अपने बाल गोपाल को तुमने किस लोहे के संदूक में बंद कर रखा है भला, दिख नहीं रहे। मुरारी की पत्नी ने पलक झपकते उन रुपयों को उठाकर पल्लू में बांधा और बड़े उत्साह से बच्चों को पुकारने लगी, अरे ओ पुष्पा, मुन्ना, झुन्ना, चलो यहाँ आओ सबके सब और बुआ जी को प्रणाम करो। मुरारी ने जलती हुई निगाहों से अपनी पत्नी को समझाने की कोशिश की, लेकिन जब उसने इसकी अनदेखी कर दी तो वो आपे से बाहर हो गया। रुपए वापस कर दो छोटी बहू, मैं कहे दे रहा हूँ, मैं नहीं ले पाऊँगा। लेकिन पल्लू में बंधी किसी चीज़ को वैसे ही गंवा दे छोटी बहू, इतनी मूर्ख नहीं थी, इसलिए उसने बड़े उत्साह से कहा, हाँ हाँ दूंगी क्यों नहीं, एक दिन बाद को ही जब बच्चों के हाथ पकड़कर पेड़ के नीचे खड़ा रहना पड़ेगा। वापस कर दूं? और रानी दीदी हमारे लिए कोई पराई तो नहीं? बताइए ना रानी दीदी, मैं ठीक कह रही हूँ ना? रानी दीदी ने अब तक पुष्पा के नन्हे हाथों में दो का नोट थमा दिया था और वो गोद वाले बच्चे की मुट्ठी ढूंढ रही थी। नहीं, पद्मलता को अब सचमुच कोई अफसोस या बेचैनी नहीं थी। उसने अपने जीवन में और किसी चीज़ की चाह नहीं की थी। वो इन क्षणों की सार्थकता को, इनके सुख को अपने दोनों मुट्ठियों में बांध लेना चाहती थी। ठीक इसी समय कबूतर की कोलखी जैसे सकरे बुसे और अंधेरे कमरे में एक मरियल सी चारपाई पर औंधा पड़ा अविनाश चिट्ठी लिख रहा था। चार दिनों के विरह से ही इतना लंबा पत्र, लेकिन इसके सिवा चारा भी क्या था? वो कैसे अपने मन की बेचैनी प्रकट करे? हालांकि उसे पता था कि अगले ही दिन उसकी घरवाली आने वाली है। उसने लिखा, प्रिय पद्मा, मेरा सारा कुछ लुट गया। मैंने पटना में जिस नौकरी के लिए आवेदन दिया था उसे मैं इस जीवन में पा भी सकूंगा, इसकी उम्मीद नहीं। मैंने सोचा था अगर मुझे ये नौकरी मिल गई तो हम जीवन का बाकी हिस्सा किसी तरह चैन से बिता सकेंगे, लेकिन विधाता ने हमारे साथ बड़ा भारी मजाक किया है। मैंने सब कुछ, घर द्वार, माल असबाब बेच बाच कर सिक्योरिटी के लिए दो हज़ार की जो रकम जमा की थी वो सब लुट गया। तुम तो जानती ही हो कि चोर या उचक्के के डर से मैंने उन रुपयों को बक्से में नहीं बल्कि रजाई के अंदर एक छोटी सी थैली में छुपा कर रखा था, लेकिन चोर की नज़र वहाँ भी कैसे पड़ गई, ये सचमुच हैरानी की बात है।
मुझे यही जान पड़ता है कि ये किसी ऐसे आदमी का काम है जो इस बारे में जानता था। अब मैं किससे क्या कहूँ, मैं तो एकदम तबाह ही हो गया। मुझे आगे के लिए कोई उम्मीद नहीं रही। मैं तो यही समझ लूँगा कि मैंने बड़ा भारी गुनाह किया है। मुझे बार बार इस बात का पछतावा होता रहता है कि मैं तुम्हें भेजने को राजी कैसे हो गया। घर की लक्ष्मी घर में रहती तो ये दुर्दशा ना होती। खैर, जो हो गया सो हो गया। अब चिट्ठी पढ़ना ख़त्म होते ही आने की तैयारी करना। मैं तुम्हें लिवा लाने की स्थिति में नहीं, और अब मैं तो तुम्हें अपना मुंह भी नहीं दिखा पाऊँगा शायद।
अभी आप सुन रहे थे आशापूर्णा देवी जी की लिखी हुई कहानी पद्मलता का स्वप्न। कल फिर मिलेंगे किसी उम्दा कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो, मंगलमय हो।